दोस्तो देल्ली कैप्टल ते एक ऐसी टीम है जिन में काफी भेतरीन भेतरीन खिलाडी शामिल है रिशपपन, स्रेश, आईयर, शिखरदवान, पिर्तवीश, एन्रिज नौरकया, रकगीसो, रबाडा, रविच चंद्र, अश्मिन, अक्षर पतेल जैसे खिलाडी इस टीम मे शामिल है लेकिन IPL 2022 के मेगा आउक्षन में मात्र तीनी खिलाडी रिटेन कर सकते हैं और दो खिलाडी आट्यम काट के जरिए अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं बाकी के सभी खिलाडी रिलीस करने होंगे तो दोस्तो इस वीड़ों हम बात करने वाले देल्ली कैप्टल के हैं वह थीन प्लेयर जिन को रिटेन करने वाल आगा और डेव प्लेयर जो रहने वाले जहाँ आटेम काके जरी सी वह आपस टीम हैं और gर कंदर बात करेंगा ईकन बातेना तकि हमारी लेवक बात करने सब्सें कवादगे को मिले तो आधिए चलो देखते हैं सबसे पहले बाद करते हैं return players की पहला जो नाम है रिशब पंद का है दूसरा जो नाम है कगीतो रबाड़ा का रहने वाला है तीसरा नाम है श्रेय शायर का तो दोस्तों ये तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जिन गो धली capital हर रहाल में retain करने वाली है और तीनों ही बहुत ही बहुत थी बहुत किलाड़ी है जो अपनी टीम में वापस शामिल होने माले है पहला जो नाम है शिकरदोन रहने माले है शिकरदोन ओपनिंग बगे तोर पर नजर आते हैं और दूसरे जो खिलाड़ी है रवी चंदर अश्विन है रवी चंदर अश्विन का परफॉर्म काफे बहतरीन रहा दली केप्टिल क सीजन में हमको वापस देली केप्टिल की तरफ से खेलते हुए दिखाई देने वाले है वैसे रिशाप पन्दो आईपेल 2021 के सीजन में टीम की कैप्टेंसी भी कर चुके तो वहीं शिरेश एयर आईपेल 2020 के सीजन में अपनी टीम का फाइनल तक पहुचा है तो वहीं शिक पटेल का रहने माला है तीसरा जो नाम है इस्टि इसमित का है चौथा जो नाम है अजिंक रहने का है पांच वा जो नाम है अवेश खाना ये पांच किलाडियों के सासत बाकि सबी किलाडियों को भी रिलीस करना होगा लेकिन पांच एक ऐसे किलाडिया जो टीम को ही रीड की तरफ से IPL 2021 के सीजन में खेले थे आज इंकराने जो मीडल ओडर टॉप ओडर सभी सभी स्टेज पे काफी बहतरीन बैटिंग के लेकिन इसके बावजूद भी टीम को रिलीज करना होगा तो दोस्तों और अब बात करते हैं वो टार्गेट प्लेयर कौन-कौन से रहने समिल्वाल है देल्ली के प्लेष पहला जो नाम है एक्ष कर जाना जो को व आक्षक फाटेल का प्स तीम में शमिलर करना जरूर्य स्था नाम हैOUR क्रिस मौरित मौरित की तरफ से एक ब्रम करें अगर राजस्तान रोलड्व को रिलीज करते हैं तो Chris Morris को वापस Delhi Capital आपनी टीम में शामिल जरूर करना चाहिए हो यह पांचों जो खिलाड़ी है Glenn Maxwell रहने वाले, Glenn Maxwell भी Delhi Capital की तरफ से खेल चुके हैं लेकिन अच्छा परफॉर्म नहीं किये थे जिसके लिए Delhi Capital उस खिलाड़ी को रिलीस कर दी से लेकिन अगर Chris Morris, Glenn Maxwell और Mark Stonis में से कोई दो खिलाड़ी अगर देली Capital वापस आ जाता है तो और भी बहतरीन परफॉर्म करता है, बागि सभी पांच जो खिलाड़ी रहने वाले, ओलेडी देली Capital की तरफ से खेल चुके हैं तो दोस्तो इसे उड़ों बस इतना है, थैंक्यू सो मच गाइस